आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि sum of 19 term of an AP ये given by A one plus A two plus A nineteen ये हमारा क्या होगा जब हमको गिवन है क्या कि A four plus A eight plus A twelve plus A sixteen equal to two twenty four के इक्वल है। ठीक है, तो देखो जो गिवन है उसको हम देख लेते हैं। तो मैं मान लेता हूँ कि चलो अपना पहले मैं मान लेता हूँ कि अपना जो AP है उसका फर्स्ट टर्म क्या है, ए वन इक्वल टू मैं मान लेता हूँ चलो ए है। ठीक है, और इसका कॉमन डिफरेंस क्या है, डी है। तो ए टू कितना होगा, ये ए टू होगा ए प्लस में डी होगा। ठीक है, इसी तरह से ए थ्री कितना होगा, ए थ्री होगा ए प्लस में कितना टू डी होगा। ठीक है, और हमको पता है कि भाई N term of A P क्या होता है, A plus N minus one into में कितना डी होता है। ठीक है, तो देखो ये जो हमको गिवन है इसको हम सॉल्व करते हैं। तो देखो ए फोर और प्लस में कितना ए एट और प्लस में कितना ए ट्वेल्व और प्लस में कितना A sixteen is equal to कितना गिवन है, टू ट्वेंटी फोर गिवन है। ठीक है, तो इसका मतलब ये कौन सा टर्म है, फोर्थ टर्म है। तो इसमें रखूंगा तो ए प्लस में कितना हो जाएगा, फोर माइनस वन मतलब थ्री डी। ठीक है, और इसी तरह से ये कितना होगा, ये होगा ए प्लस में कितना सेवन डी। ठीक है, इसी तरह से ये कितना होगा, ए प्लस में इलेवन डी, और ये कितना हो जाएगा, ए प्लस में फिफ्टीन डी। ठीक है, is equal to कितना टू ट्वेंटी फोर के इक्वल। ठीक है, चलो तो देखो a plus A plus A plus A कितना हो जाएगा, ये चार बार है तो मतलब फोर ए हो जाएगा। ठीक है, और प्लस में देखो seven plus three, seven plus three कितना होता है, टेन होता है, और टेन प्लस इलेवन कितना ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन प्लस फिफ्टीन कितना होता है, थर्टी सिक्स के इक्वल होता है। तो thirty six equal thirty six into में डी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू ट्वेंटी फोर के इक्वल। ठीक है, तो फोर अगर मैं कॉमन कर लूँ तो ये कितना आएगा, ए प्लस में nine D is equal to कितना टू ट्वेंटी फोर के इक्वल। ठीक है, तो फोर से डिवाइड कर देते हैं, तो ए प्लस में नाइन डी जो आएगा वो कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो इतना आ गया। चलो हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा गया है सम ऑफ नाइनटीन टर्म्स। ठीक है, तो sum of n term of an A P हमको पता होता है वो क्या होता है, वो होता है एन बाई टू और टू ए और प्लस में कितना एन माइनस वन इंटू में डी होता है। ये होता है मेरा sum of n term of an A P. ठीक है, तो देखो यहाँ पर हमें 19 टर्म का पूछा गया है। ठीक है, मतलब एस नाइनटीन वो कितना हो जाएगा, 19 डिवाइडेड बाई टू और प्लस में टू ए और प्लस में 19 माइनस वन कितना होगा, 18, तो एटीन डी।
ठीक है। अब यहाँ से टू अगर कॉमन करूँगा तो वो टू यहाँ से कट जाएगा, मतलब नाइनटीन इंटू में कितना आएगा, टू कॉमन हो चुका है तो ए प्लस में नाइन डी आएगा, ठीक है। और ए प्लस में नाइन डी की वैल्यू हमने देखो पहले ही से निकाल रखा है, कितना फिफ्टी सिक्स, तो ये कितना हो जाएगा नाइनटीन इंटू में फिफ्टी सिक्स के इक्वल, ठीक है। तो ये कितना आएगा, ये मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये आएगा वन जीरो सिक्स फोर, ठीक है। तो सम ऑफ नाइनटीन टर्म कितना है वन जीरो सिक्स फोर, तो ये मेरा आंसर। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।